सिंगापुर से सबसे बड़ी खबर सबसे पहली तस्वीरों के साथ आपको दिखा रहे है हमारे हाफ स्क्रीन में जो इस वक्त वीडियो चल दाया है दरसल ये सिंगापुर से सामने आया है और सिंगापुर के हॉस्पीटल एलिजाबेट में लालू यादो का किड्नी ट्रांस्प्लांट हो चुका है रोहनी आचार्या ने अपनी किड्नी डोने की लगातार पलपल का अपडेट आपको हम दे रहते हैं फर्स्ट विहर पे और इस वक्त जो सबसे एक्स्टूसिब वीडियो आया है ऐलिजाबेट हॉस्पीटल से उस पे देखिए कैसे ऑपरेशन थेटर से लालू यादो को निकाला गया है जो मेडिकल स्टाफ है वहाँ रहा है और मेडिकल बुलेटिंग का इंतिजार है परिवार के दूसरे सदस्यों की मौझूदगी में जो लालू यादो की सरजरी है वो कराई गई वहाँ पे किड़नी डोनेशन जो है वो दिया जो रोहनी आचार्या है उन्होंने दिया और लगातार अपडेट आपको दि पीचारा है वो ये कि लालू यादो होस में है वो बिल्कुल ठीक है और बात कर रहे हैं पेजस्वी यादो डिप्टिसीम दिहार के जो लालू यादो के छोटे बेटे हैं उन्होंने खुद इस बात की जानकारी दी है कि लालू यादो की सेहत ठीक है सरजरी के बाद वो हो रही है किड्नी ट्रांस्प्रांट हो रहा है होटल होस्पीटल एलिजाबित में उससे क्या ख़बर आती और जो हजारों लाखों जुआए लालु यादों के लिए हाँ जुड़े हुए थे उन दुआओं का असर है कि लालु यादों क्या किड्नी ट्रांस्प्रांट सफल र रहे हैं, खुद तेजस्वी यादों ने इस बात की जानकारी दी है, एक बार फिर चलते चलते आपको वीडियो दिखाते हैं, और साथी साथ और भी अपडेट आपको आगे ला करके हम दिखाते रहेंगे, लगातार फॉस्ट वियार इस खबर पे बना हुआ है, जो लालू आदा उससे जूड़ हुई खबर लगातार आ रही हैं, ये लो मुह मिठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे, जॉब छोड़ दिया है, मतला ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या, और माबाबुजी क्या बोलेंगे, इस तो नहीं है वहाँ, इसलिए तो एक और मिठाय का डबा अलग से लाया हूँ, अपने पुर्णिया में घर ले लिया है, पुर्णिया के e-homes panorama में, पुर्णिया में panorama ग्रूप लेकर आये हैं, e-homes panorama, बड़ा घर, आलिशान जिंदगी, और अत्याधुनिक सुविधाओ अड़े-अड़े, आप क्यों मुमीठा करवा रही हो? क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं, घर वापसी की खुशी, पुर्णिया में e-homes panorama के संग, e-homes panorama, luxurious, lifestyle redefined.